नमस्कार साथियों, आप सभी दोगों को नावरात्री की बहुत बहुत शुब कामना है नावरात्री का आज पहला दिन है और आज की दिन से हम दुर्गाशब्टशिती पर चर्चा करना आरंब करेंगे दुर्गाशब्टेशदी के हाल में ही बहुत ज़्यादा चर्चा में रही क्योंकि एक राज में मंदिरों में दुर्गाशब्टेशदी का पार्ट करने के निर्देश दिये गए और प्रतियक जिले को एक लाख रुपय उससे भेजी भी गए उसको लेकर फिर बहुत सारे लोग जो है वो ये चिंता करने लगे कि एक धर्मनेर पेक शराज में इस तरह के निर्देश जो है उचित नहीं है हालांकि निर्देश मंदिरों के लिए दिये गए थे और धर्मस होई भाग जो है वो है काम जो करता भी आया है तो ऐसी इस्तिती में जबकि दुर्गा शप्तेश दी पर इस तरह की बहस हो रही है हमें ये समझना होगा कि आज की युग में दुर्गा शप्तेश दी पर चर्चा क्यों ज़रूरी है भारत भागिशाली है कि इसे उत्तर अमेरिका पश्मी अरोग और आस्ट्रलिया में और न्यूजलैंड में 1970 के देश्यक में चले गॉड़ेस अंदोलन की तरह कोई देवी अंदोलन नहीं चलाना है ये भारत का सवभाग्य है कि इसे इतनी शताब्दियों बात जाकर सब्सक्राइन रोज के तरह इस्त्री इश्वर का वेचार भी प्रवर्तित नहीं करना है इसके पास शक्ती है इसके पास दुर का शप्त शक्ती है और इसमें जो श्रद्धा है वो किसी तरह के फैमिनिसम के द्वाराकारित नहीं है वो शद्धा के भारतिय ग्लोब का एक अनिवार या प्रांतिर है इसमें जो आग्रह है वो किसी फैमिनिस्ट का आग्रह नहीं है यहां इस्त्री को सहायता देने के लिए देवी की बात नहीं केगी है बलकि पुरुष को धैरे और संबल देने के लिए देवी के संकलपना है और इसलिए शक्ति के हमारी जो संकलपना है उसमें किसी तरह का रिलिजिस फैमिनिस्म नहीं है यह पुरुष की अंतरभूत उर्चा है और उसे गाड़े में से निकालने की एक कोशिश है इसी कारण इस्त्री शक्ति का भारतिय मानस में एक अविरोधी स्वीकार हुआ वीमेन लिब आंदोलन यहां नहीं चलाना पड़ा यहां इस्त्री की मुक्ती नहीं थी मुक्ती की इस्त्री थी वह जो हमें महानिद्रा से मुक्त करती है वह जो इस विश्य को आसरी शक्तियों से मुक्त करती है और वह जो क्या वल्य प्रदान करती है दुर्गाश अप्तिशिदी का एक अतिहासिक फंक्षन ये रहा कि इसने इस्त्री को पामों की जूती, मलिन और इस धर्ती की कोई पार्थिव वस्तू समझने की जगे उसे दिव्यांशों का समुच्चे बताया जिस तरह से एथेंस में हर इस्त्री को अनिवार्य तह एक पुरुश अंगरक्षक रखना पड़ता था, एक काईरियोस रखना पड़ता था उस समय भारत में देवतावर्ट तक की रक्षा के लिए भी देवी के अउधारना चल रही थी ये ध्यान देने की बात है कि जिस समय भारतीय काउवियों में प्रेम के अधभूत प्रसंग और कथायं चल रही थी उस समय प्राचीन रोम में रोमान से शादी के लिए कभी कोई कारक होता ही नहीं था और प्रचलिन जो है वो अरेंच्ट मेरिज का था आयोचित विवाहों का एथेन्स में तो रजस्वला होते ही लड़की को ब्याहा दिया जाता था एथेनियन शादी में प्यार या स्नेहों जैसी किसी चीज की कोई भूमिका ही नहीं होती थी ग्रीक और रोमन समय में तो यह होता था कि इस्तिकी आयोगरणा विवाहा के दिन से शिरू की जाती थी उस समय भारत में पारवती अपने परिवार की भावनाओं के विपरीच जाकर अपढ़ना होकर अपने मन पसंदवर के लिए तापस्या करती थी और उससे उत्तिर्ण करती हुई दिखाए भी जाती है दुरगा शिप्तिशिती के उत्तिर चरीतर में पारवती की जलक है और उस आत्मश्वास के भी माइने हैं जिसके तहत देवी सुयम शिव को दूद के कारे में नियुक्त करती है दुरगा शिप्तिशिती के जो अंतिम दो चरीत रहें वो इस्तिरी के बहुतिक बल को भी बताते हुए प्रतीत होते हैं और वह इसलिए कि इस्तिरी को किसी भी चीज़ के निश्यत के फ्रेम में क्यों देखा जाए जैशेंगर प्रसाद कामैनी के लज्जा सरग में लिखते थे कि यह तो आज समझ पाई हूँ मैं दुरबलता में नारी हूँ अव्यव की संदर कॉमलता लेकर मैं सबसे हारी हूँ लेकिन दुरगा शिप्तिशिती दुरबलता में नारी को परिभाशत नहीं करती वो शेक्सपियर की तरह यह नहीं कहती कि दुरबलता तेरे नाम ही स्ट्री है दुरगा शिप्तिशिती इन चीज़ों के इस परिष्ट परत्याख्यान करती है और शताब्दियों तक पाशात परंपरा जो इस्ट्री को वीकर सेक्स के रूपन जताती बताती आई उसके साम ने दुरगा शिप्तिशिती इस आगरह के खोकलेपन को भी स्पेश्य करती है यहां दुरगा जो है कोई डैडिस गर्ड नहीं है और इसलिए वो आज चादा प्रासंगिक लगते हैं पता नहीं इसकी रशना कितने योगों पूर वो ही होगी लेकिन आज तक भी इतनी तक चल रहे थे जिसमें कि इस्त्रिदेहे का वितरन अपुनर वितरन किया जा रहा था जिसमें प्लेटो ये बता रहे थे कि इस्त्री का मुखेकार बच्चे और वो भी लड़के पैदा करना है और ग्रीस में पतनी अपने घर में आदमियों की शोशल गैदरिंग में हिस् थे और इस्त्री की परिभाशा अपूर्ण पुरिश की रूप में कर रहे थे कि आदमी किसी खास सामर्थी के चलते आदमी है और इस्त्री किसी खास असामर्थी के चलते इस्त्री है कि आदमी औरत के ऊपर ठीकी चार्ज ले लेता है कि पुरिश शासन करता है और इस्त्री शास्षित होने के लिए है कि इतना सब कहने के बाद इस्त्री को अरस्तू पालतू पशू मानते थे उस समय भारत में दुरुगा के चरिये इस्त्री की शक्ति का या आदर्श रखा जा चुका था वो तो अच्छा ही है कि दुरुगा शब्तेश्चती की रश्णा प्लेटो अरस्तू के समकाली नहीं हुई आनिया था शुम्ब और निशुम्ब के जो स्वर इस दुरुगा शब्तेश्चती में बताए हैं वो इन दोनों के स्वरों से काफी मिलते जलते लगते हैं प्लेटो के अनसार सिर्फ पुरुष्यों को ही देवताओं ने सीधे रचा और उन इसमें जो ताकत का हिस्सा है वो पुरुष्य के पास है ऐसे विचारों के दौर में हम लोग जब दुरुगा शब्तेश्चती को भारत में पढ़ रहे थे तो इस्त्री की जिस अवधार्णा की बात वहां पर हो रही थी उसी अवधार्णा ने भारती इस्त्री को ये शक् यही नदर आती हैं चाहे द्रापदी हो जो कि दुरियोधन की विरुद्ध प्रतिरोध का एक पूरा स्वार रच्ती है और इसलिए आज यदि किसी राचे के द्वारा दुर्गा शब्तेश्चती का पुनर पाठ जो है आवश्यक माना गया है तो एक बहुत स्वागत यह या रजय है लोकिटिव डाट हमें इस उमर में ऐसे रहेंगे क्या फिल्कुल रहेंगे अगर पापा जैसी सही प्लाइनिंग की तो जैसे की मेरे पापा ने इन्वेस्ट किया एलाइसी के जीवन अक्षे में जो दे रहा है इमीडियेट और गारंटिड अन्यूटी अट र रेगिलर इनकम है सिह इंगल आइसी के एन अनुटी प्लान्स दिद एनुटी ऑप्शन्स और नीयमिड इंकम पाने में फ्लेक्सिबिलीटी भी इलाइसी हर पल आपके साथ मॉः खबरें जो आपके काम की हैं वो खबरें जो आपके लिए जरूरी हैं शर आम और खास से च कर दो